नमस्कार, स्वागत है आपका News World India में। मैं हूं आपके साथ विशाल मिश्रा। बुलेटिन की शुरुआत करते हैं इस वक्त की बड़ी खबर से। Uttarakhand के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी Uttarakhand भ्रमण के दौरान आज खटीमा पहुंचे, जहां कार्यकर्ताओं ने उनका भव्य स्वागत किया, जिसके बाद सीएम धामी ने सबका आभार व्यक्त किया। बता दें कि चंपावत विधानसभा उपचुनाव में 31 मई को मतदान होना सुनिश्चित हुआ है। साथ ही नामांकन प्रक्रिया जारी है। इसी क्रम में चंपावत विधानसभा सीट से 9 मई को सीएम पुष्कर सिंह धामी प्रत्याशी के रूप में अपना नामांकन करने चंपावत पहुंचेंगे। साथ ही उन्होंने कहा कि मैं सेवा करने के लिए आया हूं और हर समय सेवा करने के लिए तैयार हूं। खटीमा क्षेत्र के विकास के लिए मैं हर समय प्रयासरत रहूंगा।
मैं हमेशा से जो है सवेरे पहले प्रातःकाल मंदिर जाता हूँ, हमारे पूर्णागिरी मैया का मंदिर है, वहाँ दर्शन करूँगा, उसके बाद सभी का आशीर्वाद लेते हुए पर्चा दाखिल करूँगा। और ये क्षेत्र कोई मेरे लिए नया नहीं है, मैं इसी क्षेत्र में पला हूँ, बड़ा हूँ, खेला हूँ, तो इस क्षेत्र में जा रहा हूँ। सभी लोगों से बाई रोड यहाँ से मिलता हुआ जाऊँगा और लगभग 100 किलोमीटर की यात्रा होगी, बाई रोड करूँगा, लोगों से मिलूंगा भी, उनका आशीर्वाद भी लूंगा, सबका समर्थन मांगूंगा, आशीर्वाद मांगूंगा। उनके बीच में सेवा के लिए आया हूँ और तैयार हूँ सेवा करने के लिए।
मुजफ्फरनगर में मेघालय के राज्यपाल सत्यपाल मलिक पहुंचे, जहां राज्यपाल कांग्रेस छोड़कर समाजवादी पार्टी में आए पूर्व एमपी हरेंद्र मलिक के आवास पर पहुंचे। पूर्व एमपी हरेंद्र मलिक ने राज्यपाल सत्यपाल मलिक का स्वागत किया। राज्यपाल की सुरक्षा व्यवस्था को लेकर के मुजफ्फरनगर पुलिस ने चाक चौबंद सुरक्षा व्यवस्था की है। गोरखपुर के गंभीर नाथ गृह में व्यवसायिक शिक्षा और कौशल विकास विभाग के संयुक्त तत्वाधान में एक प्रशिक्षण कार्यशाला का आयोजन किया गया। इस दौरान हजारों की संख्या में छात्र छात्राओं ने कौशल विकास और अपनी प्रतिभा के अनुसार फील्ड में जाकर काम करने की पूरी जानकारी कार्यशाला में दी गई। ये सभी जानकारियां विभिन्न क्षेत्रों के जानकारों के द्वारा दी गई। इस दौरान जिलाधिकारी विजय किरण आनंद और मुख्य विकास अधिकारी इंद्रजीत सिंह सहित विभिन्न क्षेत्रों के जानकार भी मौजूद रहे।
साहब उनकी गाइडेंस में की गई है। इसमें जो मुख्यतः दो उद्देश्य हैं, बच्चों को चेंज एजेंट जो हमारे हैं आगे फ्यूचर के लेके, इसमें पूरे गोरखपुर के बच्चों को बनाया गया। इसमें नई तकनीक किस तरह से अपना करियर चूज करना है उसके बारे में भी बताया गया है, और इसके बाद जो कम्युनिकेट कैसे करना है, क्या क्या जो स्किल सेट आने वाले समय में 21वीं सदी में चाहिए उसके बारे में दिया गया। इसके साथ साथ जो डेवलपमेंट विकास के काम हो रहे हैं, क्योंकि सभी बच्चे हर एक किसी गांव को रिप्रेजेंट करते हैं। तो ये हमारे चेंज एजेंट हैं, ये हमारे स्वच्छाग्रही हैं। उन कार्यों की गुणवत्ता को कैसे परखना है उसके बारे में भी साथ साथ बताया जाएगा अभी जो सेकंड सेशन होगा। इसके साथ साथ जो कृषि में ड्रोन का नई टेक्नोलॉजी में किस तरह से प्रयोग कर सकते हैं, कैसे आप एंटरप्रेन्योरशिप को आगे बढ़ावा दे सकते हैं, कैसे आप रोजगार सृजन कर सकते हैं, कैसे आप स्टार्टअप कर सकते हैं, इन सभी मुद्दों पे डिटेल चर्चा होगी, बच्चों के प्रश्न लिए जाएंगे।
शाहजहांपुर में तिलहर थाना पुलिस और एसओजी टीम ने 3 अंतर्राष्ट्रीय मादक पदार्थ तस्करों को गिरफ्तार किया है, जिन 5 करोड़ रुपए के 5 किलोग्राम अफीम और 9,600 नशे के कैप्सूल बरामद किए गए हैं। अफीम बिक्री के 3,15,500 रुपए भी बरामद किए गए। पुलिस ने इन तस्करों से पूछताछ जारी की है। कन्नौज में समाज कल्याण मंत्री असीम अरुण ने एक नई पहल शुरू की है, जहां जनता की सहूलियत के लिए ये अनोखा कदम उठाया गया है। बता दें कि वीडियो कॉल के माध्यम से अब जनता की शिकायतें सुनी जाएंगी, जिसके बाद जनता की समस्याओं को सुनकर उसका निस्तारण भी किया जाएगा। कानपुर में 5G नेटवर्क में आईआईटी कानपुर ने अपने हिस्से का काम पूरा कर लिया है, जहां स्वदेशी 5G नेटवर्क पर ट्रायल वीडियो कॉल सफल रहा है, जिससे देश के पहले आत्मनिर्भर नेटवर्क की पहली वीडियो कॉल सफल रही है। वहीं प्रोफेसर रोहित बुद्धिराजा की टीम ने 5G base station की बेस बैंड यूनिट बनाई है। साथ ही अन्य संस्थानों में तैयार उपकरणों के साथ ट्रायल भी सफल रहा है। 5 से 6 महीने में 4G से 5G के बीच का आकलन किया जाएगा। दरअसल भारत सरकार ने 5G नेटवर्क तैयार करने के लिए देश के चुनिंदा संस्थानों के वरिष्ठ वैज्ञानिकों को जिम्मेदारी सौंपी थी है। औरैया में बाल श्रम से मुक्ति दिलाने के लिए प्रशासन ने एक मुहिम चलाई है। दरअसल नन्हे मासूम जिनके हाथों में पेंसिल और कॉपी किताब होनी चाहिए, उनके हाथों में गाड़ियों को ठीक करने वाले रिंच और औजारों को देखकर जिला प्रशासन ने सख्त रुख अपनाते हुए ये अभियान चलाया है। इस अभियान से बच्चों को बाल श्रम से मुक्ति दिलाकर उन्हें स्कूल भेजे जाने की एक मुहिम शुरू की गई है। प्रशासन ने सख्त निर्देश दिए हैं कि अगर किसी बच्चे से बाल श्रम कराया जाता है तो उस पर सख्त कार्रवाई की जाएगी।
3 बच्चे अभी हम लोग ने पकड़े हैं। अभी अभियान पूरे औरैया तहसील में चलने वाला है। इनको फिर उसके बाद हम लोग CWC ले जाएंगे। ककोर में इनकी एक्सरे कराई जाएगी, उम्र का इनका प्रमाण पत्र लिया जाएगा। उसके बाद इनको चाइल्ड वेलफेयर कमेटी के सामने प्रस्तुत करा जाएगा। फिर उसके बाद नियोजक के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी।
मुजफ्फरनगर में स्थित एक थाने में उस समय हर कोई हैरान रह गया, जहां गले में तख्ती डाले हाथ जोड़कर और कान पकड़कर दो हिस्ट्री शीटर बदमाश थाना अध्यक्ष के पास अपराध से तौबा करने पहुंचे। इन दोनों बदमाशों ने थाना अध्यक्ष के समक्ष हाथ जोड़कर ये शपथ ली कि वह अब भविष्य में कभी भी अपराध नहीं करेंगे। सहारनपुर में पुलिस ने लोगों से एटीएम कार्ड बदलकर ठगी करने वाले अंतर्राज्यीय शातिर गैंग के 5 ठगों को गिरफ्तार किया है। वहीं अभियुक्तों के कब्जे से पुलिस ने 7 एटीएम कार्ड, 3 कार, 1 बाइक और नकद भी बरामद किए हैं।
थाना कुतुबशेर पुलिस को आज एक ऐसा गैंग पकड़ने में सफलता मिली है जो एटीएम मशीनों से एटीएम कार्ड बदलकर दूसरे का पैसा निकाल लेता था। काफ़ी दिनों से इस तरह घटनाएं हो रही थी और इस पर कुतुबशेर पुलिस लगी हुई थी। इस गैंग के आज 5 सदस्यों को गिरफ्तार करने में कुतुबशेर पुलिस सफलता मिली है। उनके पास से 7 एटीएम कार्ड मिले हैं, डुप्लीकेट हैं जो, 3 कारें मिली हैं, एक मोटरसाइकिल मिला है, 39,500 रुपये कैश मिला है। ये गैंग लगातार इस तरह घटनाएं कर रहा था।
ये 18 तारीख को करीब शाम के टाइम 4 बजे के हेर फेर में मेरा एटीएम बदल दिया इंडिया नंबर 1 पे।
अमेठी में तमंचे के साथ डांस करते हुए एक युवक का वीडियो वायरल हो रहा है, जिसके बाद पुलिस वायरल वीडियो के आधार पर जांच में जुटी है। ये पूरा मामला मोहनगंज थाना क्षेत्र के बहुआ गांव का बताया जा रहा है। बिजनौर में सोशल मीडिया पर एक पिटाई का वीडियो वायरल हो रहा है। इस वायरल वीडियो में जमकर दो पक्षों में लाठी डंडे चल रहे हैं। इस वीडियो के वायरल होने के बाद पुलिस ने मामले को संज्ञान में लेकर के दोनों पक्षों के खिलाफ मारपीट का मुकदमा दर्ज करते हुए कड़ी कार्रवाई करने के निर्देश दिए हैं। वायरल वीडियो को लेकर जब पुलिस ने छानबीन की तो पता चला कि शादी समारोह के दौरान खाने के विवाद को लेकर दो पक्षों में मारपीट हो गई।
मारपीट का वीडियो वायरल है। पूरा मामला थाना मंडावली के जटपुरा गोंडा गांव का है, जहां मुस्लिम समुदाय में शादी का एक मामला है। एक ही समुदाय में खाने को प्लेट को लेकर के मामूली से बात को लेकर के सहनशीलता के अभाव में लाठी डंडों से मारपीट शुरू हो गई। कई लोगों को चोट भी आई।
बलवा 308 आदि सुसंगत धाराओं में अभियोग पंजीकृत है। तत्काल 4 लोगों को हिरासत में ले लिया गया था। अभियुक्तों की गिरफ्तारी के लिए 2 टीमें लगाई गई हैं। क्षेत्राधिकारी के नेतृत्व में सख्त कार्रवाई की जाएगी।
बुलंदशहर के खुर्जा नगर में स्थित श्री सूरजमल जटिया चिकित्सालय में जहरीली दवा के सेवन से पीड़ित मरीज को स्ट्रेचर की सुविधा नहीं मिली, जिसके बाद पीड़ित मरीज को भाई गोद में लेकर के अस्पताल में दर बदर भटकता रहा। वायरल वीडियो में खुर्जा सरकारी अस्पताल की लापरवाही साफ नजर आ रही है। वहीं अस्पताल में पीड़ित के इलाज करने के लिए मौके से डॉक्टर भी नदारद रहे।
15 मिनट हो गए।
अच्छा, तो कैसे लाए थे अपने भाई को?
ये जहर खा लिया इसने।
किस बात को लेकर खाया जाए?
ये कोई अम्मी माँ दोनों माँ बेटों की बात हुई।
तो डॉक्टर अब भी नहीं देखने के लिए? डॉक्टर अब भी नहीं देखने के लिए?
डॉक्टर अभी नहीं आए।
हापुड़ में खाद्य सुरक्षा और औषधीय प्रशासन ने जनपद हापुड़ के थाना गढ़मुक्तेश्वर के गांव अठसैनी में लगने वाले साप्ताहिक पशु बाजार में छापेमारी कर एक ऐसे युवक को पकड़ा है जो गुटखे की आड़ में प्रतिबंधित ऑक्सीटोसिन इंजेक्शन बेच रहा था। यह इंजेक्शन दुधारू पशुओं को लगाया गया है। पूछताछ के दौरान आरोपी ने बताया कि विनोद नाम का एक व्यक्ति दिल्ली से गाड़ी द्वारा इंजेक्शन सप्लाई करता है और वो पिछले 2 साल से इस धंधे में लिप्त है। चारधाम यात्रा के लिए ग्रीन कार्ड के साथ अनिवार्य किए गए ट्रिप कार्ड का विरोध होना शुरू हो गया है। ट्रेवल्स संचालकों का कहना है कि ट्रिप कार्ड के लिए कई प्रकार की असुविधाओं का सामना करना पड़ रहा है, जिसकी वजह से यात्रा मार्ग पर जाने में समय की दिक्कत के साथ तीर्थयात्रियों को भी परेशानी हो रही है। ट्रेवल्स संचालकों ने सरकार से इस ट्रिप कार्ड की अनिवार्यता को समाप्त करने की मांग की है। मामले में शहरी विकास मंत्री प्रेमचंद अग्रवाल को ज्ञापन भी सौंपा है। ट्रेवल्स संचालक रवि जैन ने बताया कि इस बार चारधाम यात्रा तेजी से चलेगी, वहीं यात्रियों की संख्या भी लाखों में आएगी। ऐसे में ट्रिप कार्ड की अनिवार्यता यात्रा के लिए बाधक बन सकती है।
देखिए, यात्रा इस वर्ष 2 वर्ष के बाद आरंभ हुई है। बहुत उत्साह है यात्रियों के अंदर और हम सब ट्रेवल एजेंट और पूरी संयुक्त रोटेशन व्यवस्था समिति जो है सब ने पूरी तैयारियां की हैं। लेकिन इस वर्ष एक जो थोड़ी सी व्यवहारिक समस्या आ रही है, एक नई व्यवस्था लागू की गई है ट्रिप कार्ड की, परिवहन विभाग के द्वारा, शासन के द्वारा। उसमें एक ट्रिप कार्ड जो बनाया जा रहा है वो ग्रीन कार्ड क्योंकि बना हुआ है गाड़ियों का और यात्री लिस्ट का रजिस्ट्रेशन भी किया जाता है, उसके बाद एक ट्रिप कार्ड जो बनाया जा रहा है, पहली बात तो ये है कि जब भीड़ चरम पे हो जाएगी तो वो ट्रिप कार्ड की व्यवस्था चरमरा जाएगी।
हरदोई के कछौना कोतवाली क्षेत्र में एसटीएफ और कछौना पुलिस ने मुठभेड़ में Uttarakhand से फरार 25,000 के इनामी अपराधी को गिरफ्तार किया है। पुलिस ने उसके पास से देसी पिस्टल, जिंदा कारतूस बरामद किया है। ये शातिर अपराधी Uttarakhand में 4 लोगों की लूट के बाद निर्मम हत्या के मामले में फरार चल रहा था। इस शातिर अपराधी ने लखनऊ में भी लूट की वारदातों को अंजाम दिया है।
सचिन सक्सेना नाम का दुर्दांत अपराधी है। जनपद लखनऊ में इसने कई लूट की है और कई बार गैंगस्टर एक्ट में भी जेल गया है। विगत वर्ष 29 दिसंबर को उधम सिंह नगर Uttarakhand में इसने अपने 3 साथियों के साथ मिलकर मात्र लूट करने के लिए 4 लोगों की निर्ममता से हत्या कर दी थी। इसमें इसके 3 साथी पकड़े गए थे, ये फरार था। Uttarakhand पुलिस द्वारा इसके ऊपर 25,000 रुपये के इनाम रखा गया था। कल शाम हरदोई पुलिस को सूचना मिली कि एसटीएफ।
सितारगंज में गरीबी रेखा के नीचे जीवन यापन करने वाले परिवारों के हक का राशन मारने वालों की अब खैर नहीं है। दरअसल डीएम ने गुलाबी सफेद राशन कार्ड का लाभ लेने वाले अपात्र कार्डधारकों को राशन कार्ड सर्वे से पूर्व ही सरेंडर करने की चेतावनी दी है। वहीं सर्वे में अपात्रों के पास पात्रों का राशन कार्ड मिलने पर खाद्य सुरक्षा अधिनियम, आवश्यक वस्तु अधिनियम के तहत कार्रवाई की जाएगी, जिसके बाद सफेद गुलाबी राशन कार्ड से लाभ लेने वाले अपात्र लोगों ने कार्डों को जमा करना शुरू कर दिया है।
आपके द्वारा एक विशेष अभियान चलाया गया है, जिसमें पूरे जिले में ऐसे व्यक्ति जो राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा के अपात्र हैं और उन्होंने अपने सफ़ेद कार्ड बनवा रखे हैं, उनसे अपेक्षा की गई है कि वे अपने कार्डों को सरेंडर कर दें। सरेंडर करने के लिए प्रत्येक तहसील में पूर्ति निरीक्षक या क्षेत्रीय खाद्य अधिकारी कार्यालय और ग्रामीण क्षेत्रों में पंचायत सेक्रेटरी को वो अपना कार्ड सरेंडर कर सकते हैं। उनके कार्डों को APL में कन्वर्ट किया जाएगा। पात्रता की श्रेणी में सिंपल ये है कि वे परिवार जो 15,000 रुपये मासिक से अधिक कमा रहे हैं तो वो APL के हकदार हैं, उनके पास सफ़ेद कार्ड नहीं होना चाहिए।
फिलहाल इस बुलेटिन में सिर्फ इतना ही। देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए News World India.